नमस्कर दूस्तो अभी अभी दू मिनट पहली की सबसे बड़ी बिक ब्रेकी नीज इस वक्त आ रही है अभी अभी विवान में आई खराबी इमर्जेंसी लेंडिंग कर आए गई है केरल के कनूर से दोहा जा रही इंडिगो फिलाइट को मुंबई डैवर्ट के गया है बताया कि फिलाइट के एक हाइड्रोलिक सिस्टम में कुछ खराबी आ गई है इस वज़े से विवान को मुंबई डैवर्ट कर दिया गया है बहुती बड़ी खबार इस वक्त आ रही है दोस्तों प्लैन को लेका रहे जानकारी सामने आ रही है कि सुकरवार को एरबे से ए थ्री टू जीरो विमान ने केरल के कनूर से उड़ान बरी थी फिलाइट को दोहा के लिए जाना था लेकिन तभी विमान के एक हाइड्रोलिक सिस्टम में कुछ तकनीकी खराब्य गई थी और उस वज़े से फिलाइट को तुरंत मुंबई के लिए डैवर्ट करना पड़ा है अभी तक एरलाइट की तरफ से किसी भी तरह का कोई बयान जारी नहीं के लिया है सिर्फ इतना का गया है कि कुरू ने उड़ान के दुरंत तकनीकी खराबी नोटिस की थी और इसी वज़े से फिलाइट को मुंबई डैवर्ट के लिया है अभी के लिए यात्रियों के लिए दूसरे विमान का इंतियाम किया जा रहा है अब पिछले कुछी समय में कई ऐसी घटना सामने आई है जहां पर विमानों की इमर्जेंसी लेंडिंग हुई हो या फिर जहां पर विमानों में कोई तकनीकी खराबी आई हो फिर चाए स्पाइस जेट के विमान रहे हुँ या फिर दोस्तों इंडिगो की सिकायते लगातार सामने आ रही है अब इंडिगो के विमान का हाइड्रोलिक सिस्टा में खराब हो गया है जिसके चलते यात्रियों को काफी ज़्यादा परेशान यूठानी पड़ रही है और यात्रियों में हड कंप मच गया है बहुत बड़ी ख़बर इस वक्त आ रही है 18 नमबर को भी इंडिगो की एक फिलाइट को तकनीकी खराबी के कारण कोलकाता एयरपोर्ट पर लेंड करा गया था जानकारी के मुताबिक इंडिगो की फिलाइट 156 यात्रियों को लेकर सुबह साड़े 10 बजे कोलकाता एयरपोर्ट से मुंबई के लिए उडान भरी थी फिलाइट के उडान भरते ही उसमें तकनीकी खराबी का पता तल गया इससे पहले 28 अक्टॉमर को भी ऐसा ही मामला सामने आया है इससे पहले दूस्तों स्पाइस जेट की जो फिलाइट है उनको डी जी सीय ने दूस्तों बंद कर दिया है क्योंकि उन में सबसे ज़्यादा दिक्कते आ रही थी और अब दूस्तों इंडिगो की फिलाइट के अंदर भी ऐसी दिक्कते सामने आई है तो बहुत बड़ी ख़बर आप सभी अलट रहें सुरक्षित रहें अपनी आए कोमेंट में लिखें चेरल को सब्सक्रेब करें